हम बात कर रहे हैं एक और सब्जिक्ट की जो हमारी एक सब्सक्राइबर है भागे शरी जेना जिनोंने रिक्वेस्ट किया था कि कुम और कन्या राशी का कोई बिरिष्टा कैसा रहता है इस पर कुछ परकाश डालिये है तो यह इनके लिए है कि कुम और राशी का कोई बिरिष्टा हो जाए वो भाई बेन काओ चैर पति पत्नी काओ चैर वो दो भाई Keys के में इस्टे माना जा जिसमें कुमभ राशी की तरफ से कोई एक्सस्पेक्टेशन इस रिलेशनिंशिप में नहीं है, और अगर यहां पर अगर हम पहले अगर हम बात करें कि अगर यहां पर यह दो प्रेमी और प्रेमिकाओं के बीच का अगर यह relationship है इसमें कुम्ब जो है वो महिला है और कन्याराशी पुरुश है तो इसमें जो है जो भी कुम्ब होगा वो बहुत ही समझदारी का परचे देगा उसका maturity level कन्या राशी से बहुत ज़्यादा हो और जहां तक यह इस relationship की अगर हम प्रेम संबंद की बात करें यहां पर तो यह जो है बहुत ही mature relationship होगा और यह कभी भी relationship teenager relationship नहीं होगा कि यह वावस्थागा तो महला 18-19 साल का प्रेम हो ऐसा नहीं हो सकता यह कभी भी यह relationship जो ही establish होगा यह 25 जिसके बाद होगा जब जो है maturity level बहुत ज़्यादा होगा और अगर यह दो भाईयों के बीच का relationship है तो जिसकी भी कुम राशी होगी चाहे वो छोटा हो या बड़ा हो वो बहुत ज़्यादा समझदारी दिखाएगा कन्या राशी वाले emotional होते हैं बहुत ज़्यादा emotional होते हैं और उनको attachment की जिरूलत बहुत ज़्यादा पड़ती है लेकिन कुम राशी के लोग निर्मो ही होते हैं चाहे वो किसी भी उसमें हो वो समझते हैं कि किसी भी रिष्टे का महत बहुत ज़्यादा नहीं होता कोई भी रिष्टा हो उसका महत बहुत ज़्यादा नहीं होता ऐसा कुम्ब राशी के लोग मानते हैं उस किसी भी रिष्टे में एक समझदारी पैदा करना एक सबसे वड़ी बात है रिष्टा कोई भी हो चाए हो जन्म से हो चाए हो हमने बनाया हो कुम्ब राशी वाले मानते हैं वो रिष्टे सभी खोकले हैं अगर उनमें आपसी समझ या ट्रस्ट नहीं है तो कन्या राशी वाले ये मुश्टल है जिनको हमेशा किसी ना किसी सपोर्ट की इरुरत पड़ती है और कुम्ब राशी वालों से उनको इस सपोर्ट हमेशा मिलता रहेगा लेकिन यहाँ पर दिक्कत जभी पैदा होगी जब क कन्या राशी वाले कुम्ब राशी वाले को कंट्रॉल करने की कोशिश करेंगे और वो सब्सक्रेशन जीवन जीना पसंद करते हैं बहुत ज़्यादा जो है चीजों में वो नहीं पड़ते हैं और यहाँ पर इस रिलेशिंशिप के बारे में हम यह कहते हैं कि यह सबसे को सफल बनाए या सफल बनाए पन्याराशीवालों से इस relationship में बहुत ज़्यादा उम्मीद करना वियर्थ रहेगा ठीक है और अपना ख्याल रखें और हमारा चेनल ना जरूर सब्सक्राइब करें थेंक यू थेंक यू बेरी मुच इंदीद and God bless you